आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि OctaFX को पीसी या फिर लैपटॉप में इंस्टॉल करने के बाद में उसके चार्ट को कैसे सेट किया जाता है। तो यहाँ पे हम आपको चार्ट बिल्कुल पूरा सही तरीके से सेट करके बताएंगे और जब तक आप चार्ट को सही तरीके से सेट नहीं करेंगे तब तक आप मार्केट का सही तरीके से एनालिसिस नहीं कर पाएंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया है कि OctaFX को पीसी या फिर लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल किया जाता है और साथ ही अपने अकाउंट को कैसे लॉगिन किया जाता है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है और अभी तक आपने पीसी या लैपटॉप में OctaFX को इंस्टॉल नहीं किया है तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। उस वीडियो को जाके देख के आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक, इंस्टॉल करने के बाद में यहाँ पे जो आपका चार्ट बाय डिफ़ॉल्ट रहता है कुछ इस प्र, इस प्रकार से रहता है, जो कि यहाँ पे आप में समझ में यानी कि आपको समझने में दिक्कत होगी, साथ ही इसका बैकग्राउंड भी थोड़ा अजीब तरीके से। ठीक, तो इसलिए यहाँ पे चार्ट की सेटिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो मार्केट वॉच है मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये चार्ट चार्ट रह गया। ठीक, अब यहाँ पे क्या करना है, चार्ट को चेंज करने के लिए सबसे पहले कहीं पर भी आपको क्लिक करना है, माउस का राइट साइड वाला बटन क्लिक करना है और प्रॉपर्टी के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा। पहला है कलर्स का, इसमें एक कॉमन, तो आपको कलर्स पे ही पहले क्लिक रहने देना है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, इन सभी में जो है आपको कलर को चेंज करना होगा अपने हिसाब से। ठीक, तो जैसे बैकग्राउंड मैं यहाँ पे व्हाइट कर दे रहा हूँ, ठीक, बैकग्राउंड का कलर मैं व्हाइट कर दे रहा हूँ और यहाँ पे फोरग्राउंड का कलर मैं जो है यहाँ पे ब्लैक कर दे रहा हूँ। ठीक, आप अपने हिसाब से कलर चूज कर सकते हो। और यहाँ पे ग्रिड वाले में यहाँ पे मैं व्हाइट कर दे रहा हूँ। ठीक, और यहाँ पे बार अप में मैं ग्रीन कर दे रहा हूँ। ठीक, तो यहाँ पे मैं जो है ग्रीन कर दे रहा हूँ। बार डाउन में मैं जो है रेड कर दे रहा हूँ। उसके बाद में बुल कैंडल का मैं यहाँ पे ग्रीन कलर कर दे रहा हूँ। आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं। ठीक, और बियर कैंडल का यहाँ पे मैं रेड कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं इसे रेड कर दिया। ठीक, उसके बाद लाइन ग्राफ में, लाइन ग्राफ में आप अपने हिसाब से कोई भी कलर चूज कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे जो है ये कलर चूज कर ले रहा हूँ। उसके बाद में वॉल्यूम्स में यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ व्हाइट। ठीक, आप अपने हिसाब से कोई भी कलर चूज कर सकते हो। और यहाँ पे मैं आज के लाइन में इस कलर को कर दे रहा हूँ और स्टॉप लेबल्स में जो है मैं इस कलर को कर दे रहा हूँ। तो इस तरह से आप जो है कलर को चेंज कर दीजिएगा। और चेंज करने के बाद में अब यहाँ पे आपको कॉमन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप कॉमन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे बार चार्ट पे अभी ये जो आपका चार्ट यहाँ पे खुला हुआ है बार चार्ट है। ठीक, तो यहाँ पे आपको जो है कैंडलस्टिक चार्ट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है कैंडलस्टिक चार्ट। ठीक, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे इस पे टिक मार्क रहने देना है और शो आस्क लाइन के ऊपर भी आपको टिक मार्क कर देना है और उसके बाद में शो पीरियड इसके ऊपर भी आपको टिक मार्क कर देना है और ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं आपका चार्ट जो है सेट हो चुका है। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका बैकग्राउंड भी चेंज हो गया और यहाँ पे भी देख सकते हैं थोड़ा कैंडल को सही तरीके से जूम इन आउट करेंगे तो यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन है और माइनस का ऑप्शन है, तो प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे जूम इन हो जाएगा। ठीक, और माइनस के ऊपर करेंगे जूम आउट होगा, ठीक। तो इस प्रकार से आप, आपका चार्ट जो है सेट हो चुका है। अब यहाँ पे टाइम फ्रेम में आपको देखना होगा, जैसे ये एम वन दिया है जो ये एक मिनट, ये जो कैंडल दी है, अगर एम वन के ऊपर क्लिक करोगे तो जो यहाँ पे चार्ट आया है एक मिनट में कैंडल किस तरह से जो है अपना मूवमेंट कर रही है यहाँ पे उसे देख सकते हो, ठीक। फाइव मिनट के ऊपर क्लिक करोगे तो एम फाइव के ऊपर ये फाइव मिनट की कैंडल है, ठीक। एम फिफ्टीन के ऊपर क्लिक करोगे तो ये पंद्रह पंद्रह मिनट में जो है मार्केट किस तरह से जो है एक एक कैंडल जो है पंद्रह पंद्रह मिनट की है, तो किस तरह से मूव कर रही है यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे हम फिफ्टीन मिनट पे ही अभी रहने देते हैं, या फिर डी वन के ऊपर क्लिक करके आप डी वन का चार्ट यहाँ पे कर सकते हो, ठीक। तो उसके बाद में अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, व्यू के ऊपर जाते हैं और मार्केट वॉच को ले आते हैं, ठीक। तो यहाँ पे हम जाते हैं मार्केट वॉच, तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अभी जो एक जो मैंने यहाँ पे चार्ट को सेट किया है ये यूरो एसडी का डेली का टाइम फ्रेम में है, ठीक। तो यहाँ पे यूरो एसडी मान लीजिए आपको जे यूएसडी जेपीवाई का खोलना है चार्ट, तो इसके ऊपर क्लिक करिए। ओपन के ऊपर जैसे आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे चार्ट विंडो के ऊपर क्लिक करेंगे तो फिर वही दिक्कत आ जाएगी आपको, और फिर वही दिक्कत आने के बाद में आपको प्रॉपर्टी में जाके फिर वही सारी प्रक्रिया आपको करना होगा। तो इसलिए मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ उस तरीके को आपको करना होगा, उस तरीके से एक बार आप सेव कर दीजिएगा, हर बार आपको जो है दिक्कत नहीं होगी, ठीक। तो इसके लिए आपको इसे पहले कट करना है, तो यहाँ पे आपको इसे क्लिक करना है और यहाँ से इसे क्लोज कर देना है, ठीक। यहाँ से इसे क्लोज कर देना है। यहाँ से मैं एक को ही रखता हूँ, यहाँ पे मल्टीपल खुल गई है तो मैं एक को रखता हूँ, ठीक। यहाँ पे मैं इसे ही फुल कर लेता हूँ। और यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इसे सेव करना होगा। सेव कैसे करना है, यहाँ पे इधर साइड में जाएंगे तो एक टेम्पलेट्स का ऑप्शन मिले, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और सेव टेम्पलेट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में आपको इसे सेव कर देना है। जैसे यहाँ पे लिखा है टेम्पलेट नेम में, यहाँ पे लिख देता हूँ माई चार्ट, ठीक। आप अपने हिसाब से कुछ भी नाम जो है डाल के सेव कर लीजिएगा, माई चार्ट, ठीक। मैंने माई चार्ट लिख दिया, अब सेव के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ये हो गया अब सेव, ठीक। अब मान लीजिए आपका किसी दूसरे करेंसी का चार्ट आपको खोलना है। अभी यहाँ पे किसका है, यूरो यूएसडी का है। मान लीजिए हमें गोल्ड का खोलना है तो हम एक्स ए यू एस डी के ऊपर क्लिक करते हैं और राइट क्लिक करके यहाँ पे चार्ट विंडो के ऊपर जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं वही फिर आ गया। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो अभी टेम्पलेट में आपने सेव किया इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको माई चार्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इसका भी चार्ट बिल्कुल सेट होकर आपके सामने खुल के आ जाएगा। तो बार बार आपको जो है चार्ट जो है सेट करने की दिक्कत जो है आपको ख़त्म हो जाएगी, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका चार्ट खुल के आ गया। अब इसमें जो है आप सही तरीके से जो वर्टिकल लाइन है, ट्रेंड लाइन है या फिर हॉरिजॉन्टल लाइन है, आप इसे आसानी से इसमें ड्रा कर सकते हैं और मार्केट का जो एनालिसिस है आसानी से कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप जो है अपने चार्ट की सेटिंग कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही, बाकी की जानकारी जो है आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय।